तो भैया कौन कौन मिस करता है अब Under-Tiger को? हाँ, Under-Taker नहीं, Under-Tiger. अब जिनको समझ में नहीं आ रहा तो शायद उन्होंने कल वाली वीडियो नहीं देखी है चैनल पे, उसके टाइटल में मत जाना, उसमें अंदर क्या है वो देखना और फिर वापस आके बताना कैसा लगा। मेरा तो सच में बहुत डिफरेंट एक्सपीरियंस था उसको पूरा शूट करने का। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपको Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। आज आपको इतनी सारी अपडेट्स मैं दे दूंगा ना कि मतलब आप मतलब कि आपने सोची ना होगी इतनी सारी बातें आज बताने के लिए। सबसे पहले गाइस हम लोग स्टार्ट करते हैं Roman Reigns की उस पिक्चर से, जो कि Roman Reigns ने बड़ी कैजुअली क्लिक करवा ली और Roman Reigns ऐसा करवाते नहीं है। तो एक फैन है अमांडा, जहां पर उन्होंने लिखा है कि रोमन ने मुझे एक्नॉलेज कर लिया for this photo, I mean फिर वो हंस रही यहाँ पे, he such a nice guy for stopping me, sadly I still had to boo him at this show but it is all love here, now I can now I can I acknowledge him but for this instance, हा। और साथ में उन्होंने Roman Reigns को टैग भी किया हुआ है, इस पर लाइक्स भी आ गए भाई एक हज़ार। तो आप यहाँ Roman Reigns को देख भी सकते हो। यूजुअली Roman Reigns ऐसे करते नहीं है क्योंकि वो अपने कैरेक्टर में ज़्यादा रहना पसंद करते हैं, बट यहाँ पे तो बड़े मस्त तरीके से Roman Reigns ने पिक्चर क्लिक करवा ली। और इससे रियलिटी में ही पता चलता है कि सुपरस्टार सारे दिल के अच्छे होते हैं। कई बार उनके कैरेक्टर को देख के हम इतने बह जाते हैं, अरे यार ये बेकार है, बट ऐसा होता नहीं है। एज के बारे में गाइस अब एक नया रूमर चल पड़ा है क्योंकि wwe ने जो शो होने वाला है अगस्त में, वहां पर ए, मतलब वहां के लिए शो अनाउंस कर दिया है। I think ये एज ने एक, क्योंकि इंटरव्यू में कहा भी था इस वजह से हो रहा है, तो फैन से कह रहे हैं भैया अब तो जो अट्ठारह तारीख का स्मैकडाउन का एडिशन है वहां पर एज का रिटायरमेंट हो जाएगा, क्योंकि एज ने खुद ये कहा था कि वो दो हज़ार तेईस में रिटायर हो जाएंगे और वो अपने होम टाउन में रिटायर होना चाहते हैं। तो मुझे तो नहीं देख के लगता है एज को कि कहीं से भी उनके रिटायरमेंट का टाइम है, लेकिन अब बंदा रिटायर हो जाएगा तो फिर इसके बारे में क्या ही कर सकते हैं। अभी एज से डेफिनेटली इसके बारे में सवाल पूछे जाएंगे और जब वो कुछ बताएंगे तो वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा चैनल पे। Rikishi ने गाइस अपनी ब्लड लाइन के अगेंस्ट में ही बातें बोली हैं। आपको याद होगा सर्वाइवर सीरीज था या रॉयल रंबल था, कोई सा तो शो था, हाँ I think royal rumble ही था। उसके बाद Rikishi ने कहा था कि जो बंदे हैं ना ये मेरे काम कर रहे हैं ब्लड लाइन के, सही नहीं लग रहा उनको, ये गलत हुआ जो भी वो कर रहे हैं। अब गाइस Rikishi ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि ये जो पूरा टर्मोइल फैला हुआ है मुझे उसको आके फिक्स करना पड़ेगा, they just don't know what they want to do, ऐसा करके उन्होंने बताया कि वो डायरेक्शनलेस हो चुकी है पूरी ब्लड लाइन, मुझे आके बताना चाहिए। So right now for Rikishi to step in with some law and order. तो भाई क्या wwe इस वाली स्टोरी लाइन को इंप्लीमेंट कर सकती है? भाई इसमें तो कोई बड़ा तिगड़म लगाने की जरूरत भी नहीं है। Rikishi तुम्हारा ब्लड लाइन का ही बंदा है, उसोस के बाप है, तो फिर आके वो इजीली कर सकते हैं, Solo Sikoa के भी है इवन। तो ये तो काफी आसान चीज होगी wwe के लिए करना। और अगर wwe को ब्लड लाइन वाली स्टोरी लाइन को और ज्यादा आगे लेके जाना है तो फिर भाई इससे बेटर चीज फिर और कोई क्या ही होगी। मतलब ये तो बड़ा स्मूथ भी लगेगा कि हाँ सब कुछ हो भी रहा है और ऐसा भी नहीं लग रहा है कि wwe कुछ चीज करने के लिए यहाँ पे फोर्स्ड है। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और ड्रू मैकेंटायर वर्सेस गुंथर का Intercontinental Championship के लिए जो मैच है फिलहाल wwe का प्लान था, लेकिन गाइस यहाँ पे पॉसिबिलिटी पूरी पूरी है कि wwe इसमें शेमस को ऐड कर दे। अभी मैंने आपको लैडर मैच के बारे में बताया था कि शायद wwe ladder match भी करवा सकती है क्योंकि उससे एक ईजी काम हो जाएगा wwe के लिए कि गुंथर को चैंपियनशिप हरवानी है, तो फिर जरूरत नहीं पड़ेगी उनको कि अरे गुंथर को ही पिन करवाना है और यही सेम चीज W W triple threat match के अंदर भी कर सकती है। लेकिन फिलहाल जरूर न्यूज़ का रिपोर्ट करना है कि भाई जो मैच है वो ड्रू मैकेंटायर के साथ होगा, ज़्यादा चांसेस हैं और शेमस इसके अंदर ऐड हो सकते हैं। Austin Theory के बारे में गाइस अपडेट ये है कि जैसा विंस मैकमैहन को उनके ले, उनको लेके विजन था, ऐसा ही wwe का करंट प्लान है Austin Theory को लेके। और वो जो सेल्फी गिमिक ड्रॉप करना था उसके बाद जो वो अब कर रहे हैं ये किसी मेजर चीज़ की तरफ लीड करने वाला है। मतलब कि Austin Theory एक बहुत बड़े मेगा स्टार बनने वाले हैं कंपनी के अंदर, ऐसा हमको पता चलता है रिपोर्ट से। Next update Ronda Rousey and Shayna Baszler के बारे में है। और गाइस ronda राउजी के साथ कोई इंजरी वाला कंसर्न चल रहा है, तो अगर ऐसा होता तो मैंने आपसे रेसलमेनिया मैच कार्ड प्रेडिक्शन वाली वीडियो में बताया था कि wwe जा सकती है six women tag team match की तरफ, जहां पर डैमेज कंट्रोल के अगेंस्ट में Trish Stratus, Becky Lynch and Lita होंगी अगर ऐसा होता है। वरना गाइस wwe का Ronda Rousey and Shayna Baszler को चैंपियंस बनाने का प्लान है रेसलमेनिया में। तो सारी चीज डिपेंड करेगी ronda राउजी के ऊपर। अगर बिल्कुल Ronda राउजी फिट हैं तो फिर वो कंपीट भी करेंगे और कंपीट भी करेंगे और साथ साथ हराएंगी भी, चैंपियनशिप जीत जाएंगे वो रेसलमेनिया में, ऐसा wwe का प्लान है। अगली अपडेट की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और यहाँ पे बात हो रही है Solo Sikoa की। Solo Sikoa को लेकर भी wwe का बहुत बड़ा प्लान है। 2023 साल भी उनके लिए अच्छा रहने वाला है और 2024 में Solo Sikoa कुछ डिफरेंट ही सुपरस्टार बन जाएंगे, ऐसा हमको रिपोर्ट्स की तरफ से पता चल रहा है। अभी गाइस इसके बारे में एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताऊंगा, उसके लिए थोड़ा सा वेट करना। लेकिन हाँ, Solo Sikoa को लेकर भी wwe के बहुत बड़े प्लान्स हैं। आज रेवोल्यूशन में एमजेएफ का मैच हुआ अगेंस्ट ब्रायन डैनियलसन और गाइस ये 60 मिनट से भी ज्यादा मैच चला था और इस मैच में एमजेएफ ने विक्ट्री ले ली है। अब एडब्ल्यू रेवोल्यूशन मैंने देखी नहीं है, 67 मिनट्स का मैच मैंने देखा नहीं है, तो अभी मैं इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं कह सकता। लेकिन गाइस wwe का अभी कोई इंटरेस्ट नहीं है एमजेएफ को लाने में, कोई बहुत बड़ा इंटरेस्ट नहीं है। मतलब जितना एडब्ल्यू कोशिश करेगी एमजेएफ का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू करने के लिए 2024 में, उतना wwe हाथ पैर नहीं मारने वाली। तो फिर ऐसा हो सकता है कि एमजेएफ शायद wwe company के अंदर ना आए। एंड गाइस wwe का रेसलमेनिया main event में क्या प्लान है, कौन सी Night 1 पर, कौन सी Night 2 पर, तो भाई ये बात तो बिल्कुल सेट है, ऑफिशियल है, ऑफिशियल तो नहीं है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो जाएगी। कोडी रोड्स और Roman Reigns का अनडिस्प्यूटेड टाइटल के लिए जो मैच है वो तो Night 2 पर होगा और main event होगा। पहली नाइट पर ट्रिपल एच में दो चीजें सोच रहे हैं फिलहाल। उन्होंने Charlotte Flair versus Rhea Ripley के मैच को कार्ड्स पर रखा हुआ है कि हाँ ये मैच जो है main event करेगा, लेकिन प्लान चेंज करके हो सकता है Kevin Owens and Sami Zayn versus Usos. ये बात मैंने आपको काफी टाइम पहले ही बताई थी, आप लोग बहुत सारे सोचते हो मैं दोबारा से बात क्यों बताता हूँ, इसलिए बताता हूँ क्योंकि जब शो क्लोज आ जाता है तो उसके बारे में थोड़ा हमको और क्लैरिटी मिलती है कि अब wwe क्या करने वाली है। तो फिलहाल के लिए शार्लेट और रिया रिप्ली के चांस है, लेकिन पॉसिबिलिटी ये है कि इसको चेंज करके wwe Usos और सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस का मैच भी बना सकती है। एक सैड अपडेट है थोड़ी सी ये, अगर आप Hell in a Cell match Edge और फिन बैलर का सोच के बैठे थे तो शायद wwe इसमें चेंज कर दे। चेंज ये हो सकता है कि ये हेल इन अ सेल मैच हो ही ना, बल्कि एक लास्ट मैन स्टैंडिंग या फिर एक्सट्रीम रूल्स या फिर एक नॉर्मल मैच हो जाए। अरे नहीं यार, अब तो हेल इन अ सेल से नीचे मुझे लगता नहीं है फैंस मानने वाले हैं, क्योंकि सबकी एक्सपेक्टेशन हो गई है इस तरीके के इस मैच से। तो अगर wwe थोड़ा भी नीचे जाती है तो मजा नहीं आएगा इसको देखने में। I hope wwe इसमें कोई भी चेंज ना करे।
स्मैकडाउन में आपको पता है wwe ने फेटल फाइव मैच अनाउंस किया, जो भी जीतेगा उसको गुंथर की इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए मैच मिलेगा। अब इस मैच से एक पार्टिसिपेंट है जिसके बारे में इंजरी की रिपोर्ट आ रही है और ये सुपरस्टार कोई और नहीं बल्कि कोफी किंगस्टन है। अब अगर ऐसा होता है तो फिर उनका डाउट है, उनका स्टेटस क्लियर नहीं है इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए नंबर वन कंटेंडर वाले मैच में उतरने के लिए, तो हो सकता है wwe को उनके लिए कोई रिप्लेसमेंट लेके आनी पड़ जाए। कोई आइडिया नहीं है कि कोफी किंगस्टन को इंजरी कहाँ हुई, कितनी सीरियस है, लेकिन जिससे फिलहाल कोफी किंगस्टन के बारे में अपडेट है। वैसे जो wwe का स्मैकडाउन का एडिशन हुआ था उसकी व्यूअरशिप तो डाउन चली गई, लेकिन wwe ने हाईएस्ट ग्रॉसिंग इवेंट इसको बना लिया, यानी कि wwe का फायदा डीसी में होने वाले अब तक के सबसे अब सबसे अच्छा, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाला इवेंट था। अगर मैं व्यूअरशिप की बात करूं तो ये घट गई है, 2.3 मिलियन थी, अभी 2.2 मिलियन हो गई है। लेकिन अगर आप ये देखो कि भाई फ़ायदा wwe का तगड़ा वाला हुआ तो यस, wwe का फ़ायदा इस वाले इवेंट से वॉशिंगटन डीसी के किसी भी इवेंट से wwe के अभी तक का सबसे ज़्यादा है। कल की एक्साइटमेंट तो आपको होगी wwe में जॉन सीना का रिटर्न हो रहा। तो गाइस जॉन सीना के बारे में पीडब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से रिपोर्ट है कि ऑलरेडी वो बॉस्टन में पहुंच चुके हैं टीडी गार्डन में, क्योंकि ये शो होने वाला है। तो जॉन सीना जो अपना शेड्यूल वगैरह उसको फ्री करके यहाँ पे आ चुके हैं, क्योंकि आपको पता है करंटली वो अपने मूवी शूट के बीच में है, लेकिन अब जॉन सीना जो है पहुंच चुके हैं वहाँ पे। तो कल मंडे नाइट रॉ पर जॉन सीना आएंगे और अभी रॉ के बारे में आपको थोड़ी और बातें बताऊंगा, लेकिन उससे पहले गाइस हम लोग बात कर लेते हैं उस एक स्पॉट के बारे में जो कि wwe ब्लड लाइन के साथ ज्यादा कर रही है। मतलब ब्लड लाइन के साथ उसको एक सिग्नेचर टाइप से दिखा रही है कि हाँ ब्लड लाइन तोड़ेगी तो वो ऐसे तोड़ेगी। आपने नोटिस किया क्या? वैसे मैंने भी नहीं किया था, अब कर रहा हूं जरूर। जब भी ब्लड लाइन किसी को असॉल्ट करती है तो एक एंगल है जो कि wwe हमेशा यूज करती है, और वो क्या है, स्टील चेयर के बीच में बंदे को फंसाना और उसके बाद जाके वो उसको मारते हैं। तो wwe इसको सिग्नेचर स्पॉट बना रही है ब्लड लाइन का कि भैया जब भी ब्लड लाइन मारेगी तो वो ऐसे मारेगी और फैंस के दिमाग में ऐसा छप जाएगी हाँ ये है ब्लड लाइन के मारने का तरीका। तो ये आ, मतलब कोई इंटरेस्टिंग रिपोर्ट थी इसके बारे में, तो मुझे लगा आपके साथ शेयर भी कर देता हूँ। वैसे गाइस Roman Reigns और सैमी ज़ेन का ना मैंने आपको बताया भी था रिसेंटली मैच होने वाला है और ये मैच हुआ भी, एंड ऑब्वियसली Roman Reigns ने यहाँ पर अपनी जो चैंपियनशिप है उसको लाइव इवेंट के अंदर भी रिटेन कर लिया। लेकिन मैच खत्म होने के बाद Roman Reigns बकवास कर रहे हैं फैंस के सामने, मतलब ऑब्वियसली एक्नॉलेज करने के लिए बोल रहे हैं फैंस के बारे में, उल्टा सीधा बोल रहे हैं जो कि उनके कैरेक्टर में है। इसके बाद उन्होंने सैमी ज़ेन को फोड़ना भी शुरू कर दिया, मतलब ऑलरेडी फूटे हुए सैमी ज़ेन को यहाँ पर आप देख सकते हो फोटो के अंदर ऑलरेडी Roman Reigns और भी ज्यादा बजाना शुरू कर देते, जिससे जो टोरंटो का क्राउड है वो और भी ज्यादा गुस्से में था यहाँ पर Roman Reigns को लेके। हैं ये भैया इस बंदे ने फिर से कैसे सैमी ज़ेन को दोबारा से तोड़ दिया। बट ऑब्वियस सी बात है जब एलिमिनेशन चेंबर के अंदर वो नहीं जीते तो फिर ऐसे में आ, उनका लाइव इवेंट में जीतने का भी क्या सवाल था। और वैसे भी लाइव इवेंट आपको पता है सिर्फ फैंस के एंटरटेनमेंट के लिए होते हैं, ज़्यादा यहाँ पर ऐसा कुछ होता नहीं है। अगर आप चैनल पर एक्टिव चैटर हो तो आपको पता होगा, मैंने आपको बहुत टाइम पहले एक बात बताई थी कि Roman Reigns का वो जो रेसलमेनिया का पूरा मैच कार्ड का ग्राफिक चल रहा है वहां पर उसके नीचे wwe ने प्रोड्यूसर में विंस मैकमैहन का नाम यूज किया था, लेकिन गाइस अब उस छोटी चीज से भी विंस मैकमैहन को हटा दिया है। मतलब वहां पर आपको अगर देखने को मिले तो प्रोड्यूसर नहीं है, कुछ और है यहाँ पे, ये ऐसे पता नहीं कुछ तो नाम है, लेकिन ये विंस मैकमैहन का नाम हट चुका है इससे। तो ये पता नहीं क्यों हुआ ऐसा <laughs> मतलब कि शायद फैंस ने इस बात को नोटिस किया, इस वजह से ऐसा हुआ, मुझे कोई आइडिया नहीं। लेकिन क्या ही फर्क पड़ता है कि यहाँ पर प्रोड्यूसर है या फिर नहीं, क्योंकि ऐसा तो नहीं है जिसका नाम लिख जाएगा वही उस मैच में इन्वॉल्व होगा। लेकिन ये एक छोटी सी अपडेट थी इसके बारे में, मतलब किसकी चीज़ों में wwe को चुल रहती है, इस चीज़ से आपको ये समझ जाना चाहिए। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ, और ये सुन के आपको लगेगा अरे भाई साहब क्या wwe प्लान कर रही है। मैंने अभी आपको Solo Sikoa के बारे में बताया ना, तो इसके बारे में रेसलिंग ऑब्जर्वर रेडियो के डेव मेल्टजर ने ये कहा है, because they are not gonna beat Solo, they are saving Solo for Roman whenever that day comes. यानी कि wwe Solo Sikoa को बचा के रख रही है Roman Reigns के लिए। तो ये कुछ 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 ऐसा ही है कि Roman Reigns से जाके एंड में आमना सामना होगा Solo Sikoa का। इस वजह से आपको वो जो चीज़ देखने को मिल रही है कि भैया wwe बचा के रखती है Solo Sikoa को, तो डेव मेल्टजर के अकॉर्डिंग वो एंड में Roman Reigns की तरफ जाने वाला है। और जब ये चीज़ होगी तो मेरे ख्याल से वो फाइनली एंड ऑफिशियल एंड होगा ब्लड लाइन का, क्योंकि जिमी उसो से तो Roman Reigns का भी प्रॉब्लम वैसी हो जाएगी। जे उसो अपना अलग ही भाई बिगड़ा हुआ लौंडा हो गया है, सैमी ज़ेन तो निकल ही गए हैं, पॉल हेमन तो भाई उनके तो उनका तो कोई दीन ईमान धर्म है नहीं, वो तो कभी भी टर्न कर जाएंगे Roman Reigns के ऊपर। वो अपने ब्रॉक लेसनर के साथ उन्होंने क्या किया था वो भी अच्छे से देखा है। तो एंड में बचते हैं Solo Sikoa. तो डेव मेल्टजर के अकॉर्डिंग एंड में ये चीज़ भी आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि Solo Sikoa को wwe प्रोटेक्ट करके रख रही है ताकि एक स्टेज पर जाके वो Roman Reigns के सामने उतरे। और अगर तब तक अच्छे से बिल्ड हो गया Solo Sikoa का, मतलब जैसा भी चल रहा है वैसे ही रहता है, तो भाई Solo Sikoa तो बहुत ही तगड़ी फोर्स बन जाएंगे। और हू नोस, क्या पता Solo Sikoa ही Roman Reigns को हरा दें, मतलब चैंपियनशिप्स के लिए तो नहीं ऑब्वियसली, लेकिन हाँ एक ऐसी उनको लॉस दे थमा दे उनके हाथ में जो कि शायद हम लोगों ने इमेजिन नहीं करी होगी कि Solo Sikoa भी ऐसा कर सकते हैं। तो फिर ये बड़ा इंटरेस्टिंग आइडिया है। आपके इसके बारे में क्या थॉट्स हैं मुझे आप लोग बताना कमेंट सेक्शन में। और हम चलते हैं हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ, जो कि कल की मंडे नाइट रॉ से जुड़ी है। बहुत सारी चीज़ गाइस कल के शो पर होने वाली हैं। सबसे पहले तो आपको सैमी ज़ेन वर्सेस जिमी ऊसो का मैच देखने को मिलेगा, क्योंकि सैमी ज़ेन ने खुद जिमी ऊसो को मैच के लिए चैलेंज कर दिया, तो ये चीज़ होने वाली है मंडे नाइट रॉ पर। अपने आप में बड़ा इंटरेस्टिंग मैच है। जॉन सीना आएंगे शो पर, ये बात भी मैंने आपको बता दी। सेथ रॉलिंस और लोगन पॉल का फेस ऑफ होने वाला है। तो फाइनली दोनों सुपरस्टार ने सोशल मीडिया पर बहुत चपड़ चपड़ करी है, अब फाइनली आमने सामने आने का मौका होगा और मुझे पक्का पता है यहाँ पर पिटाई तो होगी ना किसी किसी की, कोई तो किसी को मारेगा, तो ये सेगमेंट बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। Kevin Owens versus Solo Sikoa अपने आप में एक और मस्त मैच, और <laughs> मतलब Solo Sikoa वैसे मैचेस हारते नहीं है, तो उन्होंने सैमी ज़ेन को भी हरा दिया, तो देखते हैं क्या केविन ओवंस उनके नेक्स्ट विक्टिम होते हैं। बियांका ब्लेयर वर्सेस कार्मेला का मैच मेरा कोई खास इंटरेस्ट है नहीं। Finn Balor versus Johnny Gargano ये मैच भी होगा। और मुस्तफ़ा अली के लिए सरप्राइज है, मुस्तफ़ा अली के पास सरप्राइज है डॉल्फ जिगलर के लिए। तो ऐसा करके जो पूरा कल का कार्ड है इसको wwe एडवर्टाइज कर रही है। तो देखते हैं कल मंडे नाइट रॉ पर क्या होगा। आज बहुत सारी बातें मैंने आपको बताई, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। कल वाली वीडियो जाके गाइस जरूर देखना डिस्क्रिप्शन या फिर आई बटन पर, और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कुछ आप लोग कर सकते हो। So see you guys in my next video.